हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं रंजीत आपके सामने एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हो गया। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Subject-verb agreement। Agreement में क्या होता है? समझौता, यानी subject और Verb के बीच में क्या समझौता होता है, इसी के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। एक चैप्टर हमेशा grammar में आता रहता है subject-verb agreement, जिसके बारे में सबको पढ़ना पड़ता है, क्योंकि बिना उसके पढ़े आप किसी भी एग्जाम में अच्छे नंबर ला ही नहीं सकते, क्योंकि उसमें ऐसे ऐसे रूल दिए रहते हैं जिसको आपको जानना बहुत आवश्यक हो जाता है। दोस्तों जैसे मैं उसे syntex भी, एक तरह से हम लोग syntex भी कह सकते हैं। जैसे मान लीजिए subject क्या है और subject पे आने वाला जो Verb है वो Verb का भी एक चेंज होता है, सिंगुलर Verb है कि प्लुरल Verb है, subject सिंगुलर है कि प्लुरल है, ये निर्धारित करने का तरीका subject-verb agreement में पढ़ा जाता है। अगर मान लीजिए कभी-कभी क्या होता है, subject देखने में लगता है कि प्लुरल है तो Verb भी प्लुरल होना चाहिए, लेकिन देखने में लगता है प्लुरल है लेकिन हकीकत में होता है सिंगुलर। Verb देखने में कभी-कभी लगता है कि सिंगुलर है लेकिन रहता है प्लुरल। तो हम किस subject के कौन सा Verb का प्रयोग करेंगे subject-verb agreement में, कि कौन से subject सिंगुलर है और कौन से subject plural है, ये सारे निर्धारित करने के लिए हम लोग का नियम जानेंगे, रूल क्या है वो जानेंगे, और किस subject के साथ Verb का कौन सा रूप कैसे प्रयोग होता है इसके बारे में इस वीडियो में पूरी तरह से जानने वाले हैं दोस्तों। क्योंकि एग्जाम में दोस्तों फिल इन द ब्लैंक हो या ऑब्जेक्टिव हो, इसमें से बिल्कुल अगर वीडियो को जानना और इस वीडियो को देखकर नोट करना आपके लिए बहुत आवश्यक है, तो वीडियो को टोटल लास्ट तक देखिएगा ताकि हर कुछ आपको समझ में आए। और हाँ दोस्तों, सेकंड वीडियो होगा, ये फर्स्ट वीडियो है, सेकंड वीडियो होगा ताकि टोटल मैं पढ़ा सकूं। इसमें टोटल 5 रूल दिए गए हैं, आप इसे नोट कर पढ़िए और वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों देखिए रूल नंबर 1 है, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है रूल नंबर 1 के बारे में। आप इसे देखिए कि अगर देखिए पहला नियम है कि ये सार्वभौमिक है, सभी लोग जानते हैं कि जब subject सिंगुलर होता है तो सिंगुलर इसके साथ Verb लगता है, पहला रूल है। प्लुरल subject के साथ प्लुरल Verb, ये सब लोग जानता है कि सिंगुलर अगर subject रहेगा तो उसके साथ सिंगुलर Verb लगेगा और प्लुरल subject रहेगा तो उसके साथ प्लुरल Verb लगेगा। जैसे एग्जाम्पल में देखिए कि Ram reads a man, Ram reads a book है ना, राम सिंगुलर है और यहाँ पर Verb क्या लगा है, रीड्स लगा है, ये सिंगुलर लगा हुआ है। यहाँ पर देखिए राम इज प्लेइंग क्रिकेट, अब यहाँ पर राम क्या है, सिंगुलर है और यहाँ पर देखिए सिंगुलर Verb लगा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर द बॉयज रन्स, यानी बॉयज क्या है, ये प्लुरल है, बॉयज बहुत सारे बॉयज हैं तो ये प्लुरल है। उसके देखिए रन्स न लगकर रन लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि प्लुरल subject है तो प्लुरल साथ इसके साथ Verb लगेगा। ये सर्व रूल यही है कि जब भी सिंगुलर subject रहेगा तो उसके साथ सिंगुलर Verb लगता है और प्लुरल subject रहेगा तो उसके साथ प्लुरल Verb लगता है। ये होता है subject-verb agreement, यानी दोनों का एग्रीमेंट में ये पढ़ा जाता है। लेकिन इसमें बहुत सारे बदलाव होते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि subject का रूप बदलता है और समझ में नहीं आता है कि उसके साथ Verb plural लगाए या सिंगुलर, या subject plural Verb है या सिंगुलर Verb है। तो इसी चीज को समझने के लिए हम लोग Subject-verb agreement को पढ़ते हैं तो रूल नंबर वन है, सिंपल रूल है। उसके बाद आगे जो मैं बताने वाला हूँ वन टू थ्री करिए सारे सारे रूल, वो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि हर एग्जाम के लिए बहुत ही जानना बहुत जरूरी होता है दोस्तों। अब देखिए इसमें अपवाद क्या है कि जब ऑप्टेटिव सेंटेंस आता है तो ऑप्टेटिव सेंटेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ प्लुरल वर्ब लगता है। देखिए इसमें अपवाद है, ये क्या है, इसमें एक अपवाद है किसमें, कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब और प्लुरल सब्जेक्ट का प्लुरल वर्ब लगता है। इसके लिए यह अपवाद है। क्या अपवाद है कि जब भी ऑप्टेटिव सेंटेंस की बात आ जाएगी तो उसके साथ सिंगुलर सब्जेक्ट रहेगा, लेकिन वर्ब क्या रहेगा, प्लुरल होगा। जैसे देखिए यहाँ पर गॉड क्या है, गॉड सिंगुलर है, गॉड सेव मी, गॉड क्या है, सिंगुलर है, लेकिन यहाँ पर सेव्स होना चाहिए, एस आई एस का प्रयोग लगना चाहिए, लेकिन यहाँ पर क्या है, प्लुरल लगा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, गॉड ब्लेस यू, ठीक ना। यहाँ पर देखिए क्या है, ये जो है सेंटेंस क्या है, ऑप्टेटिव सेंटेंस है। भगवान आपकी आयु लंबी करे, आप दीर्घायु हो, लेकिन उसके साथ हमेशा क्या लगेगा, प्लुरल, हमेशा क्या लगता है, प्लुरल वर्ब होता है। ये अपवाद है कि जब भी ऑप्टेटिव सेंटेंस आएगा तो हम लोग प्लुरल सब्जेक्ट, प्लुरल वर्ब का प्रयोग करते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। अब हम चलते हैं दोस्तों रूल नंबर टू पर पढ़ते हैं, जो कि यहां से जो हम पढ़ेंगे रूल नंबर टू से आगे बढ़ेंगे तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होता है, आप इसे नोट करते जाइए, ठीक है दोस्तों। Rule number two, I wish, if, as though, as if. ये देखिए ये मैंने चार वर्ड लिखा हुआ है रूल नंबर टू में। चार वर्ड में Subject-verb agreement जो चार वर्ड होते हैं दोस्तों, इसमें से क्या होता है, कोरी कल्पना या अभिलाषा की बात होती है, ठीक है ना। मैंने इस सब पर एक एक वीडियो बनाया हुआ है इसके सेंटेंस बनाने के रूप पर, आप उसे देख भी लीजिएगा। देखिए आई विश हो या इफ हो या एज थ्रो है, एज इफ हो। एज इफ मतलब होता है मानो, या आई विश मतलब जो मेरी अभिलाषा है, इफ मतलब यदि, यानी जिस, जिस सेंटेंस के जिस पहला वर्ड से अभिलाषा या कल्पना की बात की जाए उस वैसे सेंस में इन लोगों के साथ हमेशा प्लुरल वर्ब का प्रयोग होता है, सिंगुलर सब्जेक्ट रहते हुए भी। फिर से एक बार सुनिए कि ये जब सेंटेंस के शुरुआत में या सब्जेक्ट के रूप में कहीं भी यूज हो, यानी जिसमें कोरी कल्पना की बात की जाए, तो जब भी सब्जेक्ट होगा वो क्या होगा, सिंगुलर होगा, लेकिन उसके साथ हमेशा प्लुरल चीज का प्रयोग होता है, यानी प्लुरल एक्सिलरी वर्ब का, वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे देखिए संतुष्ट एग्जाम्पल के तौर पर आई विश आई, यहाँ पर दोस्तों होता है वेयर, कोरी कल्पना में हमेशा वेयर का प्रयोग होता है क्योंकि ये प्लुरल है। अब आई के साथ हम वाज लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या प्रयोग हुआ है कि I wish I were a king, मेरी इच्छा है काश, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर काश की बात हो गई कि काश मैं एक राजा होता, यहाँ कल्पना की बात हो रही। तो जब भी अगर ऐसे वर्ड आएंगे I wish, तो उसके बाद आने वाला जो भी पहला वर्ब होगा वो दोस्तों क्या होगा, प्लुरल में होगा। चलिए दूसरे एग्जांपल देखिए, इफ, देखिए यहाँ पर शुरू में ही इफ लगा हुआ है, इफ आई, आई, देखिए यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, I were a bird I would fly, अगर मैं एक चिड़िया होता तो आकाश में उड़ता। देखिए यहाँ पर एक कल्पना की बात हो रही है और शुरू में इफ लगा हुआ है तो जस्ट इसके बाद आने वाला जो वर्ब होगा वो प्लुरल होगा दोस्तों। यानी जो मैंने कहा कि I wish हो या इफ हो, एज थ्रो हो, एज इफ हो, इसके बाद आने वाला पहला वर्ब जो होगा वो प्लुरल होगा दोस्तों। देखिए दूसरा, he commanded me as if he were, देखिए यहाँ पर होगा वेयर, इसका दोस्तों सेंस है कि ही कमांडेड मी, देखिए he commanded me as if he were my boss, वह मुझ पर इस प्रकार शासन कर रहा है जैसे मानो वह बॉस मेरा बॉस हो। यहाँ पर क्या होगा, एज if का मतलब होता है मानो। मैंने इसके लिए भी एक वीडियो बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में जा जाकर। तो यहाँ पर एज if लगा हुआ है, एज if के आने वाला पहला subject क्या है, सिंगुलर है, यहाँ subject सिंगुलर है, लेकिन यहाँ पर प्रयोग क्या हो रहा है, वेयर का यानी प्लूरल Verb का प्रयोग हो रहा है दोस्तों। तो एज if के बाद आने वाला subject सिंगुलर हो, उसके या प्लूरल हो, लेकिन आने वाला Verb हमेशा क्या होगा, प्लूरल होगा। अब देखिए कि she, she a bird, she bird she would fly to my, यहाँ पर क्या होगा वेयर, यह क्वेश्चन मार्क जैसा है वेयर, देखिए यहाँ पर हो गया। तो इसमें भी एक कल्पना की बात हो रहा है, यहाँ पर भी देखिए subject क्या है, सिंगुलर है, लेकिन इसके साथ क्या प्रयोग हो रहा है, प्लूरल। तो जब भी कोई कल्पना की बात हो दोस्तों, तो वहां पर आने वाला पहला इन वर्डों के बाद, इन वर्डों के बाद आने वाला जो Verb होगा वो हमेशा प्लूरल ही प्रयोग होगा, खासतौर पर वेयर का प्रयोग होता है दोस्तों। इस बात को आप बिल्कुल नोट कर लीजिए और इस बात को ध्यान में रखिएगा कि I wish, if, as though और एज if के बाद आने वाला subject plural हो या सिंगुलर मायने वो नहीं रखता है, लेकिन Verb हमेशा प्लूरल होगा था तो वेयर का प्रयोग होता है दोस्तों, वर का, ठीक है। तो अब रूल नंबर हम थ्री पढ़ते हैं। देखिए दोस्तों रूल नंबर हम थर्ड की बात करते हैं, रूल नंबर थर्ड की बात करते हैं। तीसरा रूल कहता है कि जब भी subject, अगर किसी सेंटेंस का जब भी subject, subject की बनावट, देखिए यहां पर लिखिए subject की बनावट कैसे हो, noun preposition noun, noun preposition nouns की स्थिति में हो। प्रीपोजिशन में खास तौर पे यहां पर एफ ऑफ का प्रयोग मिलेगा आपको, ठीक है दोस्तों। तो आप यहां पर ऑफ की तरह ध्यान दीजिएगा। देखिए नाउन प्रीपोजिशन नाउन, इस तरह से अगर subject रहे, किसी भी सेंटेंस का subject अगर नाउन प्रीपोजिशन नाउन अगर के रूप में रहे, तो हमेशा पहले यानी फर्स्ट नाउन की तरह ही ऑक्सिलरी Verb का निर्धारित करेंगे। अगर ऑक्सिलरी Verb को लगाना है या Verb लगाना है यहाँ पर, या Verb लगाना है या हेल्पिंग Verb कहेंगे इसको लगाना होगा दोस्तों, तो हम जो ये नाउन है इसी के अनुसार ही निर्धारित करेंगे, न कि इसके अनुसार निर्धारित करेंगे। फिर से एक बात देंगे कि नाउन प्रीपोजिशन नाउन के रूप में अगर subject रहे तो हम लोग पहले नाउन के अनुसार ही उसका Verb निर्धारित करते हैं, Verb को देखते हैं और Verb में सिंगुलर प्लूरल का ध्यान रखते हैं। जैसे एग्जांपल से आप समझिए कि देखिए यहाँ पर क्या है कि the water, ये पहला नाउन हो गया, ऑफ यानी प्रीपोजिशन यहाँ पर लगा, प्रीपोजिशन हो गया, ये नाउन हो गया, उसके बाद this river ये नाउन हो गया, ठीक है। और यहाँ पर क्या है दोस्तों, इज है। क्यों इज है कि देखिए यहाँ पर the these river जो है, these rivers, ये तो प्लूरल है, ये प्लूरल है, लेकिन ये क्या है, सिंगुलर है। तो क्या है, नाउन प्रीपोजिशन नाउन, यानी ठीक इसी subject के रूप में ये है यहाँ पर। तो क्या मैंने कहा कि जब इस subject के रूप में हमको मिले तो पहला नाउन के रूप से हम लोग ऑक्सिलरी Verb निर्धारित करते हैं। पहला नाउन क्या है, the water. The water क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है और सिंगुलर है, तो इसलिए जो भी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इज, इसलिए यहाँ पर आर लगाते हम ये गलत होगा था, क्योंकि कोई भी देखेगा इसको तो यहाँ पर आर लगा देगा कि दीज रिवर्स है, बहुत सारे नदियां है, तो यहाँ पर आर लगता तो ये गलत हो जाता दोस्तों। लेकिन यहाँ पर द वाटर है, सिंगुलर है, अनकाउंटेबल है, तो पहले नाउन के अनुसार ही यहाँ पर Verb निर्धारित होगा, इसलिए यहाँ पर ये क्या है, इज है दोस्तों। ठीक है, ध्यान रखिएगा इसी बात को। दूसरे एग्जाम्पल पर चलते हैं कि देखिए यहाँ पर आर लगा है, अब आर सही है कि गलत है इस चीज को हम लोग देख, देखिए द बॉयज, द बॉयज क्या है, प्लुरल है, यहाँ पर देखिए प्रीपोजिशन है, है ना, ये क्या है, प्लुरल है, नाउन क्या है, प्लुरल है। यहाँ पर दिस स्कूल, ये भी नाउन है, यानी noun plus preposition plus noun, है ना, यानी noun plus preposition plus noun है, इसका मतलब इस पर है, इस रूल पर है। तो इसके क्या कहता है कि रूल कहता है कि पहला जो नाउन होगा उसी के अनुसार उसका Subject-Verb निर्धारित करेंगे दोस्तों। तो देखिए पहला नाउन क्या है, द बॉयज, यानी प्लुरल Verb है, तो यहाँ पर प्लुरल, प्लुरल नाउन है, तो यहाँ पर प्लुरल Verb लगा यानी आर लगा है, इसका मतलब ये भी सही है दोस्तों। ठीक है, अब तीसरे एग्जाम्पल की तरफ ध्यान देते हैं कि द लेक्स, देखिए यहाँ पर क्या है, ये नाउन है और ये प्लुरल नाउन है, नाउन क्या है, प्लुरल है, ऑफ यानी प्रीपोजिशन लगा हुआ है, मैंने बना ना बेसिकली यहाँ पर ऑफ का ही प्रीपोजिशन का प्रयोग देखा जाता है, इसे कह सकते हैं कि नाउन ऑफ नाउन भी कह सकते हैं, तो सही चलेगा। ठीक है, यहाँ पर है कि द नाउन्स जो है ये प्लुरल है और यहाँ पर द डॉग सिंगुलर है, और यहाँ पर देखिए ऑफ एक और है और यहाँ पर भी ये भी सिंगुलर है, तो हम लोग पहले वाले नाउन के अनुसार ही सब Verb का नहीं दिखा रहे। देखिए यहाँ पर पहले वाला प्लुरल है तो यहाँ पर क्या है, आर, ये बिल्कुल सही है दोस्तों, यहाँ पर आर का ही प्रयोग है। अब देखते हैं यहाँ पर देखिए कि the colour, the colour of the flowers, देखिए ये प्लुरल नाउन है, है और ये क्या है, सिंगुलर नाउन है। तो रूल कहता है कि जब सब noun plus preposition plus noun रहेगा तो हम लोग पहले नाउन के अनुसार Verb को निर्धारित करेंगे। तो यहाँ पर द कलर है तो इसके अनुसार हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर इज लगेगा आर लगेगा। तो द कलर सिंगुलर है और यहाँ पर क्या है दोस्तों, सिंगुलर Verb लगेगा, इसका मतलब ये सही। अगर हम यहाँ पर आर का प्रयोग करते हैं तो ये फ्लावर के अनुसार हो जाता है, तो ये बिल्कुल गलत हो जाता है। जब भी ऐसे सेंटेंस दोस्तों आपको मिले कि शुरू में नाउन है, बीच में ऑफ लगा हुआ, फिर नाउन है, उसके बाद अगर निर्धारित करना है कि इज लगाना है कि आर की हैज की हैज की हैव की वाज की वर लगाना है, तो हम लोग पहले नाउन को देखेंगे, उसके अनुसार उसका Verb निर्धारित कर देंगे कि उसमें क्या प्रयोग होगा दोस्तों। ठीक है, तो वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब या दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, अब चलते हैं हम लोग दोस्तों रूल नंबर फोर की। रूल नंबर फोर क्या कहता है कि कुछ Subject की बनावट जो इस प्रकार हो, कैसे, इनडेफिनिट नंबर हो या क्वांटिटी हो, उसके बाद क्या लगा हो, ऑफ लगा हो, उसके बाद नाउन हो। इनडेफिनिट नंबर या क्वांटिटी हो, उसके बाद ऑफ लगा हो या नाउन लगा हो, अगर इस प्रकार के Subject रहते हैं तो दोस्तों इसके बाद यानी ये जो नाउन प्रयोग होगा इसके अनुसार ही हम लोग Verb का निर्धारण करते हैं। इससे पहले जो मैंने पढ़ाया कि नाउन प्रीपोजिशन नाउन रहे तो पहले वाले नाउन के अनुसार वर्ब का निर्धारण करते हैं, लेकिन जब इस प्रकार का रहेगा यानी क्वांटिटी और नंबर रहेगा, उसके बाद ऑफ या नाउन रहेगा, तो हम लोग वर्ब का निर्धारण इसके बाद वाले यानी लास्ट वाले नाउन के अनुसार वर्ब का निर्धारण करते हैं। देखिए कितना कंफ्यूजन है। तो ये बाद वाले पर जैसे देखिए एग्जाम्पल देखिए मैंने लिखा है कि जैसे कैसे plenty of, a lot of, half of, most of, अर्थात अनिश्चित संख्या, मात्रा या संख्या का बोध कराते हैं। प्लेंटी ऑफ मतलब बहुत होता है, ए लॉट ऑफ मतलब ही बहुत होता है, हाफ ऑफ मतलब आधा बहुत, मोस्ट ऑफ मतलब अधिकांशतः होता है। तो ऐसे जो अनिश्चित चीज के बताते हैं, कोई निर्धारित नहीं करता है ये कितना मात्रा है, अनिश्चित मात्रा या संख्या को निर्धारित करते हैं, तो वर्ब का निर्धारण देखिए यहाँ पर लिखा है मैंने, वर्ब का जो निर्धारण होगा वो इसके बाद आने वाले नाउन, इसके बाद आने वाले नाउन यानी इस नाउन, इसके बाद आने वाले नाउन पर ही निर्भर करेगा कि उसमें हम लोग क्या प्रयोग करेंगे, वर्ब सिंगुलर होगा या प्लुरल होगा, वो लास्ट वाले नाउन पर निर्धारित होता है दोस्तों। अब देखिए एग्जाम्पल्स आपको समझ में आए, जैसे एग्जाम्पल देखिए कि प्लेंटी ऑफ, ये क्या है, इनडिफिनिट नंबर या क्वांटिटी बताने वाला है, ठीक है। प्लेंटी ऑफ एग्स, देखिए यहां पर क्या हो गया कि प्लेंटी ऑफ क्या हो गया, ये हो गया संख्या, और उसके बाद क्या है, ऑफ लगा है, और उसके बाद क्या है, ये नाउन लगा है, तो नाउन क्या पर एग्स, यानी यहां पर क्या है, नाउन प्लुरल है, तो नाउन जब प्लुरल है तो इसके साथ क्या हो गया, वर्ब जो है दोस्तों देखिए प्लुरल लगा हुआ है, ठीक है। प्लेंटी ऑफ है, यहां पर नाउन के इसके अनुसार निर्धारित, यहां पर प्लुरल है तो यह प्लुरल लगा। अब यहां पर देखिए कि प्लेंटी ऑफ वाटर, वाटर क्या है, अनकाउंटेबल सिंगुलर नंबर है, तो इसलिए यहां पर हैज का प्रयोग हुआ है। प्लेंटी ऑफ वही है, यानी इनडिफिनिट नंबर या क्वांटिटी दर्शाने वाला वही संख्या है, ये जो वर्ड है वही है, लेकिन इसके बाद अगर प्लुरल नाउन आ गया तो प्लुरल वर्ब का प्रयोग हो गया, इसके बाद प्लुरल अगर सिंगुलर आ गया तो सिंगुलर हम लोग वर्ब का प्रयोग करेंगे, क्योंकि वाटर यहां पर क्या है, अनकाउंटेबल सिंगुलर है। जैसे दूसरा एग्जांपल देखिए कि हाफ ऑफ, अब यह है ना हाफ ऑफ, देखिए हाफ ऑफ के बाद क्या है, बॉयज है प्लुरल, इसलिए यहां पर वर्ब क्या हुआ, प्लुरल लग गया। हाफ ऑफ के बाद क्या है, मैंगो, देखिए यहां पर क्या है, मैंगो सिंगुलर है, मैंगो क्या है कि हाफ ऑफ सिंगुलर मैंगो है, यहां पर क्या हो गया, सिंगुलर वर्ब का प्रयोग हो गया। यानी इनके बाद अगर नाउन अगर प्लुरल आता है तो प्लुरल वर्ब का प्रयोग करेंगे, अगर सिंगुलर आता है तो हम लोग सिंगुलर का प्रयोग करेंगे वर्ब के रूप में। देखिए यहां पर जैसे ए लॉट ऑफ बुक, यहां पर बुक क्या है, सिंगुलर है, यहां पर प्लुरल होना चाहिए। ए लॉट ऑफ बुक्स, यहां पर प्लुरल है तो यहां पर प्लुरल पे, और यही ए लॉट ऑफ शुगर, देखिए ए लॉट ऑफ शुगर यहां पर क्या कर रहा है, देखिए यहां पर बात क्या है दोस्तों कि ए लॉट ऑफ के बाद हमेशा क्या होगा, प्लुरल नाउन का ही प्रयोग होगा, लेकिन एक काउंटेबल अगर नाउन का प्रयोग करेंगे, एक चीज आप गौर से देखिए है ये देखिए यहाँ पर शुगर है, यहाँ पर वाटर है, जो कि अनकाउंटेबल नाउन है, इसकी जो है प्लुरल में अगर एस आई एस के लगाकर हम लोग प्लुरल नहीं कर सकते, तो वैसे स्थिति में हमेशा सिंगुलर का ही प्रयोग होगा, यहां पर ध्यान रखिएगा। अगर इनके बाद देखिए plenty of eggs, half of boys, ए लॉट ऑफ बुक्स हमेशा क्या होता है, अगर काउंटेबल नाउन होगा दोस्तों, अगर काउंटेबल नाउन होगा तो हमेशा प्लुरल काउंटेबल नाउन का प्रयोग ही होता है। और जब प्लुरल काउंटेबल नाउन का प्रयोग होगा तो इसके बाद हमेशा प्लुरल वर्ब का ही प्रयोग होगा। इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर यही बात लिख देते कि ए लॉट ऑफ बुक केवल लिखते हैं तो ये बिल्कुल गलत हो जाता है। ए लॉट ऑफ यहाँ पर बुक्स होगा ही, और जब बुक्स होगा तो यहाँ पर प्लुरल वर्ब का प्रयोग होगा ही। जैसे देखिए मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट, अब देखिए मोस्ट ऑफ क्या है, इनडेफिनिट नंबर या क्वांटिटी दर्शाने वाला है, लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट प्लुरल है तो इसके साथ इसलिए प्लुरल यहाँ पर प्रयोग हुआ है। अब यहाँ पर देखिए मोस्ट ऑफ डर्ट, यानी मोस्ट ऑफ डर्ट, डर्ट क्या हो गया, ये हो गया अनकाउंटेबल सिंगुलर हो गया, इसलिए इसके बाद क्या है, हैज का प्रयोग होता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों कि ऐसे जब भी वर्ड मिलेंगे तो इसके बाद हमेशा काउंटेबल नाउन प्रयोग होता है तो वो प्लुरल होता है, प्लुरल वर्ब होता है। अनकाउंटेबल नाउन आता है तो हमेशा उसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। इसमें कुछ अपवाद है जो मैं अभी आपको लिख देता हूं, आप उसे ध्यान से देखिए। रूल नंबर चौथा का दोस्तों देखिए अपवाद मैं लिखा हूं यहां पर, आप हर चीज को नोट करते जाइए क्योंकि बहुत ही उपयोगी है। एग्जाम में इसी में से हमेशा आपको फिल इन द ब्लैंक आता रहता है, ऑब्जेक्टिव आता रहता है, तो इस चीज को आप बिल्कुल ही गौर से पढ़िए और याद करते चलिए। देखिए यहाँ पर है अपवाद के रूप में कि देखिए ये नंबर ऑफ और द नंबर ऑफ दो है वर्ड, ए नंबर ऑफ और the number of. A number of मतलब आप जानते हो कि बहुत होता है, द नंबर ऑफ मतलब होता है बहुत ही। तो जब बहुत होता है तो भर इसके आने वाले जो वर्ब होंगे वो तो भी तो वैसे ही प्रयोग होंगे, लेकिन इसमें डिफरेंट है दोस्तों। ए नंबर ऑफ जो है दोस्तों ये भी हमेशा प्लुरल क्या लेता है, प्लुरल हमेशा लेता है। देखिए ये भी प्लुरल है, यानी ए नंबर ऑफ स्टूडेंट यहाँ पर प्लुरल है और द नंबर ऑफ स्टूडेंट, लेकिन इसके बाद आने वाला वर्ब जो होगा दोस्तों वो होगा प्लुरल, लेकिन इसके बाद आने वाला दोस्तों वर्ब होता है सिंगुलर। इस बात को ध्यान रखिएगा कि जब भी ए नंबर ऑफ के बाद आने वाले जो नाउन होता है, अगर प्लुरल है यानी कोई भी नाउन हो, लेकिन इसके बाद आने वाला वर्ब हमेशा क्या होता है, प्लुरल में होता है। और द नंबर ऑफ आने वाला इसका मतलब ही बहुत होता है और इसका मतलब भी बहुत ही होता है। तो द नंबर ऑफ के बाद आने वाला जो भी वर्ब होगा वो सिंगल होता है। एग्जाम में क्या है दोस्तों, ये देता है और यहाँ पर क्या करता है, फिल इन द ब्लैंक करने के होता है, या यहाँ पर प्लुरल देता है, तो आप समझिएगा नंबर ऑफ मतलब बहुत होता है, हम यहाँ पर टिक मारते हैं जो कि बिल्कुल गलत है। ध्यान रखिएगा कि ए नंबर ऑफ के बाद आने वाला वर्ब हमेशा प्लुरल होगा, द नंबर ऑफ के बाद आने वाला हमेशा सिंगुलर होगा। मान लीजिए कि ए नंबर ऑफ स्टूडेंट, अब यहां पर लिखते हैं कि हैव स्टोलन, यहां पर करेंगे तो हैज करेंगे, स्टोलन, जो भी लगाना हो आप लगा सकते हैं। अब आते हैं दूसरे पे ध्यान देखिए, यहां पर देखिए दूसरा अपवाद क्या है कि देखिए यहां पर द परसेंटेज 40% 60%। देखिए द परसेंटेज, परसेंटेज होता है ये हमेशा क्या लेता है यहां पर दोस्तों, सिंगुलर लेता है। द परसेंटेज क्या होता है, हमेशा सिंगुलर लेता है दोस्तों। देखिए यहां पर क्या है कि the percentage of good person, यहां पर लिखेंगे इज अ स्मॉल, यहाँ पर या कर सकते हैं कि हैज अ स्मॉल। द परसेंटेज जो है हमेशा दोस्तों क्या लेता है, सिंगुलर। द परसेंटेज क्या है दोस्तों, हमेशा सिंगुलर लेता है। 40% के बाद अगर देखिए यहाँ पर लिखा है 40% के बाद अगर नाउन प्लुरल है, काउंटेबल नाउन प्लुरल है, तो यहाँ पर हमेशा प्लुरल का प्रयोग होगा। ध्यान रखिएगा कि 40%, देखिए द परसेंटेज यहाँ पर 40%, यहाँ पर परसेंट के आगे क्या है, नंबर लगा हुआ है। अगर इस स्थिति में रहे तो हमेशा यहाँ पर क्या होगा, प्लुरल वर्ब का प्रयोग होता है, यानी प्लुरल वर्ब का प्रयोग होगा अगर यहाँ पर ऐसा रहे तो 40%। अब आता है देखिए यहाँ पर अभी 60% है, लेकिन नाउन क्या है, नाउन अनकाउंटेबल नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर होगा सिंगुलर, यहाँ पर क्या होगा, सिंगुलर होगा दोस्तों। यही ध्यान देने मुख्य बात है कि ए नंबर ऑफ के बाद हमेशा प्लुरल का प्रयोग होता है वर्ब, द नंबर ऑफ के बाद सिंगुलर, द 40% हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है। और यहाँ पर 40% ऑफ मैंगो जगह यहाँ पर काउंटेबल प्लुरल है तो यहाँ पर हमेशा प्लुरल वर्ब का प्रयोग होगा। अगर 60% है और यहाँ पर अनकाउंटेबल सिंगुलर है तो यहाँ पर सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। इस बात को ध्यान, ये अपवाद है तो इस बात को आप हमेशा नोट कर लीजिए दोस्तों। अब चलते हैं फाइव रूल की तरह दोस्तों। देखिए दोस्तों रूल नंबर फाइव बताते हैं आपको। रूल नंबर फाइव में है दोस्तों कि कुछ सब्जेक्ट की बनावट, अगर कुछ सब्जेक्ट की बनावट कलेक्टिव नाउन ऑफ या प्लुरल नाउन रहे, अगर इस रूप में शुरू में क्या रहे कलेक्टिव नाउन, उसके बाद ऑफ, उसके बाद प्लुरल अगर नाउन रहे, तो उसमें क्या होता है दोस्तों कि हमेशा वर्ब सिंगुलर ही प्रयोग होगा। नाउन प्लुरल रहेगा लेकिन फिर भी वर्ब क्या होगा, सिंगुलर ही प्रयोग होगा। क्यों? अब देखिए बताता हूं। कलेक्टिव नाउन का मतलब क्या होता है दोस्तों, कलेक्टिव मतलब समूहवाचक संज्ञा। जैसे देखिए मैंने लिखा है कलेक्टिव नाउन, यानी कलेक्टिव नाउन समूहवाचक, समूहवाचक जैसे कि a team of, a set of, a band of, a bunch of, a group of, a crowd of, a flock of, यानी इस तरह से ए टीम ऑफ मतलब एक समूह हुआ, ए सेट ऑफ मतलब ये भी समूह हुआ, ये भी समूह का, यानी एक समूह का ये दर्शाता है। और ये जो समूह को दर्शाता है ये सिंगुलर समूह को यानी सिंगुलर कलेक्टिव नाउन को दर्शाता है। जैसे लिखा है मैंने, देखिए ये सिंगुलर कलेक्टिव नाउन होते हैं, ये जो वर्ड होते हैं ये सिंगुलर कलेक्टिव नाउन होते हैं और ये सिंगुलर वर्ब ही लेते हैं। यानी ये जो वर्ड है आप इसे नोट कर लीजिएगा, ये जो वर्ड है ये टीम ऑफ, ये सेट ऑफ, ये बंच ऑफ, यानी किसी भी नाउन को, किसी भी नाउन को बहुत सारा चीजें हैं उसको एक बंडल में बांध दीजिए, यानी एक समूह का किसी एक चीज को डिनोट करते हैं तो उस सेंस में हमेशा वो सिंगुलर ही होता है। जैसे देखिए एग्जांपल मैं दिखाता हूं आपको कि a team of players, players तो बहुत होते हैं लेकिन उनका एक टीम बात, टीम हो गया, यानी टीम की यहां पर बात हो रही है, यहां पर प्लेयर्स की बात नहीं हो रही, यहां पर बात हो रही है टीम की। तो ये टीम ऑफ प्लेयर्स जो है ये क्या हो गया, सिंगुलर होगा। ऐसे देखा जाए तो प्लेयर्स देकर हम लोग यहाँ पर प्लुरल लगा देंगे, लेकिन बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर टीम लगा है और प्लेयर्स का जो समूह को एक चीज में बांधा है, एक टीम में बांधा है, इसलिए इसके बाद हमेशा क्या होगा, सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। दोस्तों ध्यान रखिएगा इस बात को।
दूसरे एग्जाम्पल देखिए, ए सेट ऑफ बुक्स, बहुत सारे बुक हैं लेकिन बुक का एक सेट तैयार किया गया है, एक सेट के बारे में बात यहाँ पर हो रहा है दोस्तों। तो ए सेट ऑफ क्या है, ये कलेक्टिव नाउन हो गया यहाँ पर, और ये बुक्स जो हो गया, बहुत सारे बुक हैं, तो इसलिए इसके बाद आने वाला Verb जो होगा वो हैव लगेगा कि हैज लगेगा? यहाँ पर दोस्तों हैज लगेगा, ये नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि ए सेट ऑफ बुक जो है किसी एक सेट की बात कर रहा है यहाँ पर, तो हम लोग इसको देखकर यहाँ पर प्लुरल लगाए हैं, बल्कि हम लोग इसको देखकर यहाँ पर देखकर हम लोग यहाँ पर सिंगुलर। जैसे देखिए एग्जांपल दूसरा, ए बंच ऑफ की, यानी जो कीज है, यानी बहुत सारे चाबियों का जो समूह है उसके बारे में बात कर रहा है कि a bunch of key is यहाँ पर लगेगा दोस्तों, ये आर नहीं लगेगा। अब आते हैं देखिए ए ग्रुप ऑफ पीपुल, यानी लोगों का, अगर यहाँ पर हम लोग देखें तो यहाँ पर हमेशा वर लगेगा, लेकिन कह रहा है कि लोगों का एक समूह, एक समूह के यहाँ पर बात हो रहा है। जैसे मैंने एग्जाम्पल में दिया कि देखिए एक ग्रुप ऑफ है ना, यहाँ पर एक ग्रुप ऑफ की बात हो रही है, तो पीपुल यानी यहाँ पर क्या है, प्लुरल नाउन है, लेकिन फिर भी यहाँ पर Verb का है सिंगुलर का प्रयोग है, ये प्लुरल का प्रयोग नहीं होता दोस्तों। तो ध्यान से देखिएगा कि इसमें जब भी अगर कलेक्टिव नाउन आएगा, इसमें से team of, set of, bunch of, prince, यानी किसी बहुत सारे समूहों का एक चीज को डिनोट करना, एक धागे में बांध रहा हो या एक चीज को डिनोट कर रहा हो, सूचित कर रहा हो, तो उस स्थिति में दोस्तों हम उसे उसके बाद आने वाले नाउन भले प्लुरल हो, लेकिन आने वाले जो Verb होंगे वो हमेशा सिंगुलर कर रहे हैं। दोस्तों मैंने पांच रूल subject-verb agreement का आपको बता दिया है, आगे और बताऊंगा और वीडियो बनाऊंगा। अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, और कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और मुझे संपर्क कीजिए, मैं उसे क्लियर कर दूंगा आपको। और आशा करता हूं कि आने वाले वीडियो का आप वेट कीजिएगा, मैं ऐसे ही कर कर subject-verb agreement का वीडियो आपको बना कर दूं ताकि सारी कंफ्यूजन सारी एग्जाम में बिल्कुल दूर हो जाए और आप अच्छे नंबर ला सके। जय हिंद दोस्तों।